जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका Rajvali chemistry classes पर। मेरे दोस्तों, हम उसी वादे के साथ फिर से आ गए हैं जो वादा करके हमने पिछले क्लास में छोड़ा था। हमने कहा था कि आपको हम रासायनिक सूत्र का एक स्पेशल ऐसा वीडियो बना करके लाएंगे, तो आज वह कममा करने के लिए हम आए हैं, ठीक है। तो बने रहिएगा लास्ट तक। और अगर आप ट्वेल्थ और अलेवेंथ की फुल तैयारी फ्री में यूट्यूब पर करना चाहते हैं और N C R N C E R T को संपूर्ण रूप से अपने कब्जा में लेना चाहते हैं तो जुड़े रहिए हमारे चैनल से, कर लीजिए Subscribe और आपको हम फुल टू फुल एनसीईआरटी का पूरा सॉल्यूशन देंगे। अदगम और हिंदी मीडियम का स्टूडेंट है तो यह तो आप ही के लिए ही चैनल है, ठीक है। तो आप जुड़ जाइए मेरे से और एनसीईआरटी का संपूर्ण मंथन के लिए हो जाइए तैयार, ठीक है। और अभी तो हमारा चल रहा है बेसिक, तो बेसिक पर तनी बात कर लेते हैं, ज़्यादा बकवास नहीं करते हुए टर्न करते हैं टॉपिक की तरफ। क्या चलिए चलिए तो हम ना हम कल आपको समझा दिए थे कि इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कैसे किया जाता है। अगर आप पिछला वीडियो नहीं देखे हैं तो जाइए प्लेलिस्ट खोलिए और बेसिक केमिस्ट्री का नाम से, अ, प्लेलिस्ट बना है, उसमें से पिछला वीडियो देखिए, आसानी से समझ जाइएगा, 110% समझिएगा केमिस्ट्री। तो चलिए हम दो चार गो यहाँ पर लिख देते हैं और उसका जो है हमको रासायनिक सूत्र बनाना है, उसका नाम लिख देते हैं। तो चलिए हम इसी पांचों पर पहले बात कर लेते हैं और ओकर बाद और आगे बढ़ेंगे, एकदम गर्दा छोड़ा देंगे रासायनिक फार्मूला बनाने का। चलिए तो सबसे पहले हम आपको बताए थे कि जिसका भी नाम लिखा हो, जैसे कि यहाँ पर लिखा है एल्युमिनियम और इधर है ऑक्साइड, तो एल्यूमिनियम ऑक्साइड की अगर बात करें तो हम लोग जानते हैं कि एल्यूमिनियम का संकेत होता है ए एल और ऑक्साइड माने ऑक्सीजन। तो एल्युमिनियम का हम यहाँ पर पहले लिख देते हैं संकेत, और हम लोग जानते हैं कि एल्युमिनियम का परमाणु क्रमांक 3 होता है। आपको उधर हम लिखाए भी थे 21 तक, अभी हम 21 तक के अंदर में बात कर रहे हैं, ओकर बाद आगे जाएंगे और गर्दा उड़ाएंगे, ठीक है। तो जानते हैं एल्युमिनियम का ये होता है। फिर इसका हमको करना होता है क्या, इलेक्ट्रॉनिक, अ, ये जो है ये बनाने के लिए इधर हम बात कर लेते हैं, इधर चलिए। तो एल्युमिनियम का हम लोग जानते हैं कि होता है एल्युमिनियम का 13 परमाणु क्रमांक, और हम बताए थे कि रासायनिक सूत्र जैसे बनाएंगे तो जिसका भी कहे तो सबसे पहले ओकर करना होता है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। तो हम करते हैं इसका विन्यास। तो जैसे आप कीजिएगा विन्यास, तो विन्यास में हम लोग जानते हैं कि उसमें कक्षा होता है के कक्षा, एल कक्षा, एम कक्षा, एन कक्षा। के कक्षा में अटता है 2 इलेक्ट्रॉन और एल में अटता है 8 गो, एम में 18 गो, इस तरह से बनाया है। तो उसी कक्षवा में इलेक्ट्रॉन हम लोग रखते हैं। तो 13 गो इलेक्ट्रॉन है तो पहला कक्षा में हो जाता है 2 गो इलेक्ट्रॉन, दूसर का कक्षा में 8 गो, 8 गो और 2 गो कितना हो गया 10 गो, अब बच गया कितना 3 गो, 3 गो, ठीक है। और हम बताए थे अगर बाहरी कक्षा में चार से कम इलेक्ट्रॉन है तो उहे ओकर संयोजकता होता है, तो ये चार से कम है तीन, एकर माने एल्युमिनियम की संयोजकता तीन हो जाएगा। तो एकर संयोजकता अगर बात कीजिएगा, संयोजकता, तो इसकी संयोजकता हो जाएगा तीन। अब हम बात करेंगे ऑक्साइड के बारे में, संयोजकता भी निकाले कि बस सूत्र बना। तो अब ऑक्साइड का इधर बात करेंगे, ऑक्साइड माने ऑक्सीजन, तो ऑक्सीजन का परमाणु क्रमांक होता है बाबू आठ, कोई टेंशन नहीं। इसका हम विन्यास करेंगे तो विन्यास करेंगे तो दो और छः, पहला कक्षवा में दो बचा छः, तो दूसरा में रख दिए छः, क्योंकि दूसरा का में आठ तक रख सकते हैं, तो छः ना है, आराम से रह जाएगा। इसमें हम लोग क्या पढ़े हैं कि यदि अंतिमा कक्षा में चार से कम इलेक्ट्रॉन होगा तो आठ में घटा के निकालेंगे, तो आठ में घटा देंगे अंतिम कक्षा में जितना इलेक्ट्रॉन है, अंतिम में है छः गो, घटाए तो निकल गया दो गो। इसका अगर संयोजकता का बात कीजिएगा, ऑक्सीजन की संयोजकता, तो इसकी संयोजकता हो जाएगा कितना, टू। अब हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कर लिए, दोनों की संयोजकता भी निकाल लिए। आज जैसे ही दोनों का संयोजकता बा निकला कि होनू जाएगा काम, बनू जाएगा रासायनिक सूत्र। तो देखिए, तो इधर हो गया आपका एल्युमिनियम आ इधर हो गया ऑक्सीजन। हम क्या बतैले थे कि जिसकी संयोजकता जितना होता है उसके सामने उतना लिखेंगे। जैसे एल्युमिनियम की संयोजकता तीन होता है तो एल्युमिनियम के सामने तीन लिखेंगे, ऑक्सीजन की संयोजकता दो होता है तो ऑक्सीजन के सामने दो लिखेंगे। आ कोनिया हो जाता है गुना, तो करिए ना गुना, तो एल्युमिनियम गुना दो तो हो जाएगा ए एल टू, और ऑक्सीजन गुना थ्री तो हो जाएगा O three, A L two O three होता है आपका एल्युमिनियम ऑक्साइड का रासायनिक सूत्र। कोनो टेंशन नहीं हुआ होगा, आराम से आप इसको बना लिए होंगे। ठीक है, आगे हम बात करेंगे, बोल रहा है एल्युमिनियम क्लोराइड। एल्युमिनियम क्लोराइड, तो देखिए यहाँ पर एल्युमिनियम का चर्चा हुआ है, तो एल्युमिनियम का परमाणु क्रमांक होता है तेरह। फिर एकर इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कीजिएगा तो इतना ही है, एकर संयोजकता, तो एल्युमिनियम का संयोजकता तो हम पहले ही निकाल के बैठ गए हैं, एल्युमिनियम की संयोजकता हो गया तीन। अब बोल रहा है क्लोराइड, क्लोराइड कहे तो क्लोरीनमा को क्लोराइड कहा जाता है। जरा आप जान लीजिए, दो चार बात होता है, जो पहले लगे उसको बोला जाता है पूर्व लग्न, और जो बाद में लगे उसको बोला जाता है अनुलग्न। तो यह सब अनुलग्न है, और कोई भी अनुलग्न अकल्ला हो, अकल्ला, तो उसमें आइड लग जाता है, I D E. जैसे ऑक्सीजन है तो ऑक्साइड, क्लोरीन है तो क्लोराइड, इस तरह से होता है। उस पर हम बाद में चर्चा विस्तार से करेंगे। अगर जगहिया पर बात कीजिएगा ना तो मजा आ जाता है, ठीक, तो जगह पर हम बात करेंगे। चलिए, तो एल्युमिनियम क्लोराइड, तो क्लोराइड मना हो गया हमारा क्लोरीन भाई। क्लोरीन भाई का परमाणु क्रमांक होता है सत्रह। एकर इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास तो आप खूब सिखाए हैं आपको, विन्यास कीजिए जरा, जरा कर नो दीजिए विन्यास। तो किए तो किए तो पहलावा कक्षावा में होता है दुए जी दू, आ दोसरका में होता है आठ, तो आठ आ दू दस गो इलेक्ट्रॉनमा तो रखानु गया, बचा कई गो, अब बच गया सात गो, तो रख देते हैं इसमें सात गो, सात गो रखे। अब हमरा निकालना है संयोजकता, तो जरा आप ही बताइए कि यहाँ तो चार से ज्यादा नु हो गया, तो संयोजकता होगा आठ माइनस अंतिम कक्षा का इलेक्ट्रॉन यानी कि एक, तो इसका संयोजकता हो गया, संयोजकता, संयोजकता हुआ एक। मेरे मित्र, मेरे भाई, मेरे दोस्त, अब इसको हमको बनाना है तो एल्युमिनियम क्लोरीन, एल्युमिनियम के सामने ओकर संयोजकता और क्लोरीन के सामने एकर संयोजकता, कोनिया गुना, तो एल्युमिनियम गुना एक आ एगो एल्युमिनियम आ क्लोरीन गुना तीन सी एल थ्री, यानी कि एल्युमिनियम क्लोराइड का यह निकला रासायनिक सूत्र। खूब अच्छा से समझ रहे हैं और अच्छा से समझेंगे, खाली आप बने तो रहिए वीडियो के सामने। चलिए यहाँ देखिए सोडियम ऑक्साइड, सोडियम बोला है तो सोडियम का हम लोग संकेत जानते हैं, अरे चिन्हवा के बारे में नहीं बतैले थे तो वह चिन्हवा का है, सोडियम का चिन्ह होता है एन ए, तो एन ए का परमाणु क्रमांक हो गया ग्यारह। एक इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कीजिए ना, तो चलिए हम विन्यास करके आपको दिखाई देते हैं। एल्युमिनियम क्लोराइड, कैल्शियम क्लोराइड छूट गया, कैल्शियम क्लोराइड छूट गया, तो पहले हम कैल्शियम एल्युमिनियम, अ, सोडियम क्लोराइड पर ही पहले चर्चा कर लेते हैं। ई तनी छूट गया है तो एकरा पर बाद में नु चर्चा कर लेंगे, तो का दिक्कत होगा। एकर विन्यास करेंगे तो दो आठ आठ दो दस इलेक्ट्रॉनमा है कई गो एकरा पास, एकरा पास है, एकरा पास ग्यारह गो, एगो अंतिम कक्षा में चार से कम इहे एकर संयोजकता हो जाएगा, संयोजकता, संयोजकता होगा इसका एक, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं। चलिए आगे हम बात करते हैं। अब बात करेंगे ऑक्साइड। ऑक्साइड कहे तो ऑक्सीजन, याद कीजिए यहाँ पर ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का परमाणु क्रमांक हो जाता है आपका आठ, संयोजकता निकालिएगा तो हो जाएगा दो, तो इसकी संयोजकता जो है डायरेक्ट हम कर देंगे आठ हो जाएगा, तो इसकी संयोजकता, संयोजकता, संयोजकता हो जाता है दो, ठीक है, इसकी संयोजकता कितनी हो जाएगी दो। चलिए अब इसका हमको सूत्र बनाना है, तो जरा आप ही बताइए, सोडियम ऑक्सीजन लिख सकते हैं, सोडियम की संयोजकता एक और ऑक्सीजन की संयोजकता दो, कोनिया गुना, तो N A two O one, one का कोई वैल्यू नहीं हो गया, एन ए टू ओ इब हुआ सोडियम ऑक्साइड का रासायनिक सूत्र। आगे बात करेंगे बंधु तो आगे है सोडियम क्लोराइड। चलिए अभी तुरंत हम लोग सीखे, सोडियम को एन ए से लिखते हैं, परमाणु क्रमांक ग्यारह, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास इहे वाला, तो इसका संयोजकता इहे वाला, यानी कि सोडियम का संयोजकता कितना हो गया एक, तो संयोजकता को हम लोग लिख देते हैं संयोजकता।
एकर संयोजकतवा हुआ एक, आ क्लोराइड, क्लोराइड, क्लोराइड यहाँ है क्लोरीन, क्लोराइड माने क्लोरीन, क्लोरीन का सत्रह, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है वाला आ संयोजकता है वाला, यानी कि एकरो संयोजकता है, एकरो संयोजकता एक के आया संयोग से। चलिए कोई दिक्कत नहीं, एक के आया तो एक के लिखे, टेंशन कोई टेंशन नहीं। चलिए एकरा हम बात करते हैं, सोडियम का लिखेंगे तो सोडियम का इधर क्लोरीन एक एक। जरा आप ही बताइए, सोडियम गुना एक एगो सोडियम, क्लोरीन गुना एक एगो chlorine, N A C L sodium chloride का रासायनिक सूत्र हुआ। ठीक है, चलिए मेरे मित्र इसको थोड़ा कर लीजिए आप स्क्रीनशॉट अगर बनाना चाहते हैं नोट्स तो पहले स्क्रीनशॉट कर लीजिए, कर लिए होंगे। अब हम बात करेंगे तीन नंबर पर और इससे आगे बात करेंगे और देते हैं हम इसको पहले मिटा। मिटाने से पहले हम बात कर लेते हैं इस पर कैल्शियम क्लोराइड का। तो कहाँ बना दे, पहले मिटाइए देते हैं, उसके बाद हम कैल्शियम क्लोराइड का बात कर लेंगे। ये अब हम बात कर लेते हैं, कैल्शियम क्लोराइड को छोड़े थे, कैल्शियम, कैल्शियम क्लोराइड, ठीक है, कैल्शियम क्लोराइड। कैल्शियम अगर क्लोराइड की बात करते हैं तो कैल्शियम का, कैल्शियम का परमाणु क्रमांक, कैल्शियम को सी ए से लिखते हैं, परमाणु क्रमांक एकर होता है बीस। एकर इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कीजिएगा, विन्यास तो हम कल एकर इलेक्ट्रॉनिक विन्यास सिखाए हैं, दो आठ आठ दो, अंतिम कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन चार से कम है, इसका मतलब इसकी संयोजकता जो होगा, संयोजकता, इसकी संयोजकता हो जाएगा दो। क्लोराइड की सी एल सत्रह, इसकी संयोजकता हम लोग अभी तुरंत पढ़े हैं, इसकी संयोजकता हो जाएगा एक। ठीक है, सूत्र निकालिए, क्लोरीन, क्लोरीन के सामने क्लोरीन का संयोजकता, कैल्शियम के सामने कैल्शियम का संयोजकता, तो कैल्शियम का संयोजकता दो, क्लोरीन का ये कोना कोनी गुना, यानी कि सी ए सी एल टू, ये हो गया आपका फार्मूला तैयार, कैल्शियम क्लोराइड का फार्मूला तैयार। ठीक है, अभी इससे आगे भी हम बात करेंगे, तो इससे आगे बात करने से पहले एक छोटा सा बात और कर लेते हैं। ठीक है, इसको पहले मिटा देते हैं। चलिए तो आगे हम बात करते हैं, बात क्या करते हैं, देखिए आप लोग को थोड़ा, अ, अलग से हम खाली कभी धन आवेश और ऋण आवेश के बारे में बात भी नहीं कर रहे हैं। तो देखिए जरा, अगर हम ऋण आवेश और धन आवेश के बारे में बात नहीं कर रहे हैं तो इसमें घबराने वाली कोई बात नहीं, अखनी कर देते हैं। ठीक, और अखनी अच्छा से भी आप समझिएगा। जैसे, जैसे देखिए हम संयोजकता निकाल रहे थे, तो संयोजकता निकाल रहे थे तो संयोजकता में हम आपको दो बात बताएं। पहला बात बताएं कि जिसकी संयोजकता जिसके अंतिम कक्षा में, अंतिम कक्षा में, अंतिम कक्षा में चार से कम, यानी कि जिसका जिसका अंतिम कक्षा में एक इलेक्ट्रॉन हो जाए, दो इलेक्ट्रॉन हो जाए, तीन इलेक्ट्रॉन हो जाए, समझ में आ रहा है। और जिसके जिसके अंतिम कक्षा में चार से कम यानी कि आधा से कम हो। और दूसरा संयोजकता बताए थे जिसके अंतिम कक्षा में, जिसके अंतिम कक्षा में, जिसके अंतिम कक्षा में आपका हो जाएगा चार से अधिक, चार से अधिक, ठीक है, अधिक। दो तरह का आप इलेक्ट्रॉनिक विन्यास सीखे तो ओकर बहरा वाला कक्षा में दो तरह का देखे। पहला क्या देखे, एगो देखे चार से कम था, चार से कम संयोजकता निकालने के लिए, और एक था चार से अधिक। चार से कम था तो उसका संयोजकता उहे हो जाता था, और चार से अगर अधिक होता था तो आठ से घटा करके हम निकालते थे, चार वाला का संयोजकता चार हम लोग पढ़े, ठीक है। चलिए इसमें देखिए क्या होता है कि ऐसा परमाणु जिसकी संयोजकता, जिसकी संयोजकता, जिसकी संयोजकता जिसके अंतिम कक्षा में एक, एक हो जाए, जैसे सोडियम का देखिए अंतिम कक्षा में एक हुआ तो बताइए ये एक हुआ इसके अंतिम कक्षा में, जैसे मैग्नीशियम का बात कीजिएगा तो दो हो जाएगा, बेरिलियम का बात कीजिएगा तो दो हो जाएगा, इस तरह से होता है, ठीक है। इसकी अंतिम कक्षा में इलेक्ट्रॉन इस तरह से होता है। आपको इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बहुत अच्छा से हम समझाएं और आप समझे भी हैं, ठीक है, होता है। तो इस सब में क्या गुण होता है, जिसके भी पास चार से कम इलेक्ट्रॉन होता है ना, वह क्या करता है, इलेक्ट्रॉन को दान दे देता है, दान, दान, समझ में आ रहा है, ठीक। और जैसे कोई जितना इलेक्ट्रॉन दान देगा उस पर उतना आवेश चढ़ता है, चढ़ता है, जैसे इस पर प्लस आवेश चढ़ जाएगा, ये एक इलेक्ट्रॉन दान करेगा तो यही इसी को हम लोग बोलेंगे क्या, प्लस वन। अगर यह ए, दो इलेक्ट्रॉन दान करता है तो इस पर हो जाएगा दो गो प्लस, इसी को एम जी टू प्लस या प्लस टू प्लस कह सकते हैं, प्लस टू कह सकते हैं, ठीक है। इस पर ये दो इलेक्ट्रॉन दान किया तो इस पर हो जाएगा कितना, प्लस दो। एकरा में सिस्टम में वही सही होता है। जैसे आप सीधा जानिए कि जेकर संयोजकता, जेकर संयोजकता या जेकर अंतिम कक्षा में, जेकर अंतिम कक्षा में एक इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन और तीन इलेक्ट्रॉन होता है, वो लड़की का बाप होता है। लड़की का बाप मतलब क्या होता है, जो दहेज देता है, वो क्या करेगा, दहेज देगा। तो जिसके पास बड़ा हृदय होगा, जिसके पास पैसा होगा, वह ना देगा। इसका मतलब लड़की का बाप धनवान। तो ये सब क्या करता है, ये सब क्या करता है, ये सब दहेज देने वाला है। जिसके भी पास चार से कम इलेक्ट्रॉन होता है वो दहेज के रूप में दे देता है, ठीक। तो इस पर चढ़ जाता है प्लस, जैसे बेरिलियम दहेज दिया तो बेरिलियम पर हो जाएगा प्लस टू, ठीक। इसका मतलब यह दो लाख रुपया दहेज दिया, ये लाख रुपया नहीं, यहाँ पर इसका मतलब होता है कि दो इलेक्ट्रॉन दहेज दिया। हम लोग के लाइफ में होता है लाख में दहेज, हजार में दहेज, आ यहाँ होता है इलेक्ट्रॉन में दहेज। आ जो इलेक्ट्रॉन को ग्रहण किया, कौन कौन ग्रहण करेगा, जिसके भी पास चार से ज्यादा हो जाए, यानी कि जिसके अंतिम कक्षा में पांच इलेक्ट्रॉन हो जाए, जिसके अंतिम कक्षा में छह इलेक्ट्रॉन हो जाए, जिसके अंतिम कक्षा में सात इलेक्ट्रॉन हो जाए, ये सब लड़का का बाप होता है, ये सब दहेज लेने वाला होता है। तो ये कितना दहेज लेगा, ये कितना दहेज लेगा, द्वार खर्चा, द्वार खर्चा करने के लिए, द्वार खर्चा का बात नहीं करते, इसको जो होता है कक्षा पूरा करने में कितना कम हो रहा है, तो कक्षा पूरा करने के लिए आठ इलेक्ट्रॉन इसको चाहिए, तो आठ में आठ में आठ पुराने के लिए और कितना चाहिए, तो तीन लाख चाहिए, यानी कि तीन इलेक्ट्रॉन। तो ये तीन इलेक्ट्रॉन का क्या लेगा, कर्ज लेगा, दहेज लेगा। तो जो जिसके जिसके भी अंतिम कक्षा में, अंतिम कक्षा में पांच इलेक्ट्रॉन होगा वह तीन गो कर्जा ना लेगा। इसका मतलब जैसे नाइट्रोजन, नाइट्रोजन का अगर परमाणु क्रमांक कहिए तो सात दो पाँच होगा, अंतिम कक्षा में पांच इलेक्ट्रॉन है, इसका मतलब तीन गो यह दहेज लेगा, तो इस पर माइनस तीन आवेश चढ़ेगा। समझ में आया? यानी कि जिसका जिसका संयोजकता हम आठ में से घटा के निकालते हैं ना, उस उस पर माइनस आवेश पाया जाता है। और कितना माइनस आवेश पाया जाता है, जितना उसकी संयोजकता होता है। जैसे इसकी संयोजकता हुआ तीन, तो इस पर माइनस तीन आवेश पाया जाएगा। जैसे ऑक्सीजन की संयोजकता हुआ दो, तो इस पर माइनस दो आवेश पाया जाएगा। ठीक है, इसके बारे में हम डिटेल से बात करेंगे, अभी हम आपको सिर्फ समझा रहे हैं कि कैसे करके रासायनिक सूत्र पर बात करेंगे। जैसे हम आयनिक आयन वन के बारे में पढ़ाने लगेंगे तो एक गर्दा उड़ाएंगे। ठीक है, तो आप समझ गए जिसकी संयोजकता कितना होता है, जिसके अंतिम कक्षा में चार से कम इलेक्ट्रॉन है वो लड़का का बाप, लड़, लड़की का बाप, सॉरी वो लड़की का बाप हो जाता है, यानी कि वो इलेक्ट्रॉन का त्याग करेगा। और जेकर अंतिम कक्षा में हो जाता है पाँच छः सात, यानी कि चार से ज्यादा इलेक्ट्रॉन, तो वो केकर बाप हो जाता है, लड़का का बाप, वो दहेज लेता है। और दहेजवा के रूप में ये सब क्या लेता है, मैग्नीशियम नाइट्रोजन, ये सब जो होता है लेता देता क्या है, इलेक्ट्रॉन। हम लोग नहीं है ना, आदमी नहीं है ना है जो पैसा लेगा, समझ गए आप। ठीक है, चलिए तो ये बतवा हम आपको समझा देना चाहते थे, क्योंकि आप अगर पढ़े होंगे तो आप ऐसे पढ़े होंगे प्लस और सी एल माइनस, तो यह प्लसवा यह माइनसवा को संयोजकता कहते हैं, जिसको हम संयोजकता कहते हैं। तो आप समझ गए कि केकरा पर प्लस होगा और केकरा पर माइनस होगा, उतना अभी डिटेल में जाना नहीं है आपको। ठीक है, आपको हम पहले एकदम शुरू से उठा रहे हैं ना, उस लेवल तक ला देंगे ना तो हम बोलेंगे आपको, अब गरज गरज के बोलेंगे और आप हंड्रेड परसेंट समझिएगा। तो धीरे धीरे पांव रख के ऊपर चढ़ना है, डायरेक्ट कूदिएगा गिर जाइएगा, हाथ पर टूट जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। तो इसको हम देते हैं पहले मिटा, मिटा दे। चलिए तो अब आगे बढ़ते हुए अब बतवा कर लेते हैं एकरा पर। देखिए इस सब का हमको लिखना है रासायनिक सूत्र, इस सब का लिखना है रासायनिक सूत्र, और यहाँ पर कुछ कुछ बात हम लिखे हैं जिसको हम देंगे आपको समझा। तो बिना किसी उलझन के लगे रहिए। चलिए आगे बात करते हैं। देखिए यहां पर पहले बात कर लेते हैं। देखिए कोई कोई ऐसा तत्व होते हैं जिसकी संयोजकता दो होता है, ठीक है, दो प्रकार का, उसका दो दो को संयोजकता होगा। जैसे कि देखिए एक होता है आपका लोहा में, देखिए लोहा का संयोजकता दो भी होता है और लोहा का संयोजकता तीन भी होता है। आ कोपड़वा का संयोजकता एक को होता है, आ एक संयोजकता दुइयो होता है। तो आप एक बात जान लीजिए, जेकर संयोजकता दो हो जाए, दो को संयोजकता हो जाए, तो उसमें से जो अधिक संयोजकता वाला होता है उसमें लग जाता है एक। क्या लग जाता है? एक। तो याद रखिएगा अधिक वाला, कम वाला पहले लिख देते हैं, कम वाला में लग जाता है अस, कम वाला में अस, और अधिक वाला में लग जाता है, अधिक वाला में लग जाता है एक, एक। अगर कम होगा तो उसमें क्या लग जाएगा? अस। जैसे इसकी संयोजकता दो और इसकी संयोजकता है तीन, तो ये दोनों में किसकी संयोजकता कम है? ऊपर वाला का एकरा में दुई है, तो इसमें लग जाएगा क्या? फेरस, ठीक है, क्या हो जाता है, इसीलिए इसको हम लोग क्या लिखते हैं? फेरस, क्योंकि कम संयोजकता वाला में अस लग जाता है, अस। और अधिक संयोजकता होता है, अधिक संयोजकता तो इसमें एक, तो इसी को हम लिखे हैं फेरिक। ठीक उसी तरह से कॉपर का देखिए क्यूप्रस अस लगा होता है और इसमें हो जाता है क्यूप्रिक, यानी कि अधिक संयोजकता वाला में एक लगा देना है अंतिम में, और कम संयोजकता वाला में अस लगाना है अंतिम में, ठीक है। कुछ यहाँ पर दिया गया है अणु, ठीक है, उसका हम लोग क्या करते हैं, संयोजकता समझ लीजिए, एक तरह से यह संयोजकता है, संयोजकता पर हम बात करते हैं। जैसे कि एक होता है एस ओ फोर, इसको सल्फेट बोलते हैं। क्यों बोलते हैं सल्फेट, कैसे बोलते हैं, इस पर भी बात करेंगे, समय आने पर बात करेंगे, ठीक है। तो देखिए सल्फेट, सल्फेट इसकी संयोजकता आप समझ लीजिएगा टू, क्योंकि इस पर माइनस टू आवेश पाया जाता है, उसी प्लस और माइनस आवेशवा को ही तो हम लोग संयोजकता कहते हैं, ठीक है। चलिए कार्बोनेट सी ओ थ्री को बोलते हैं बाबू कार्बोनेट, तो कार्बोनेट का हो जाता है to, F P O four इसको फॉस्फेट बोला जाता है, इसकी तीन, एस ओ थ्री इसको सल्फाइड बोला जाता है, इसका हो जाता है आपका कितना दो, एच सी ओ थ्री इसको हम लोग बोलते हैं हाइड्रोजन कार्बोनेट, या इसी को बाइकार्बोनेट कहा जाता है, हाइड्रोजन कार्बोनेट और इसी को बाइकार्बोनेट कहते हैं। और यह सब जो होता है ना, यह सर्व अनुलग्न होता है। अनुलग्न का मतलब होता है यौगिक के अंतिम में आने वाला होता है। यह सब जो होता है सल्फेट यौगिक के अंतिम में आएगा, कार्बोनेट अंतिम में आएगा, यह सब अंतिम में आएगा, सल्फाइड अंतिम में आएगा, यह सब अंतिम में आएगा, ठीक। और जो यौगिक के पहले आए उसको हम लोग बोलते हैं पूर्व लग्न। और पूर्व लग्न का नाम जैसे का तैसे, अगर सोडियम है तो सोडियम ही लिखेंगे, कार्बन है तो कार्बन ही लिखेंगे, इस तरह से होता है। जैसे कि हम यहाँ पर बात करते हैं, जैसे देखिए यहाँ पर लिखा है क्या, सोडियम सल्फेट, इसका हमको लिखना है रासायनिक सूत्र। तो आप बताइए सोडियम का संकेतवा के बारे में हम खूब गरज गरज के बात किए थे, Na होता है और इसकी परमाणु क्रमांक ग्यारह होता है। इसकी अगर विन्यास किए होंगे तो निकला होगा दो आठ और एक, इसकी संयोजकता अंतिम में देखिए, अंतिम में देखिए, अंतिम में देखिए एक, यानी कि जिसकी, जिसके अंतिम में चार से कम इलेक्ट्रॉन हो जाए या चार इलेक्ट्रॉन हो जाए उसकी संयोजकता वही, तो इसका संयोजकता कितना हो जाएगा एक। अब जरा ये बताइए कि यह चार से कम है ना, कम है, इसका मतलब यह इलेक्ट्रॉन का त्याग करेगा। यह जो होता है लड़की पक्ष हुआ, ठीक है, लड़की वाला हुआ, यह इलेक्ट्रॉन का त्याग करेगा, दहेज में देगा, तो इस पर चढ़ जाता है क्या, प्लस वन, प्लस में वन, वन वो प्लस में, क्योंकि एक लाख इन्होंने दहेज दिया है, समझे। और इसी प्लस को हम लोग संयोजकता बोलते हैं, ठीक है। तो उतना दिमाग अभी लगाना नहीं है। चलिए इसकी संयोजकता हुआ एक। अब देखते हैं sulphate, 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 S O four को सल्फेट कहते हैं, सल्फेट, और इसकी संयोजकता दो। तो यहाँ पर लिखते हैं एस ओ फोर और इसकी संयोजकता हुआ दो, कोना कोनी गुना, तो सोडियम गुना टू तो हो जाएगा एन टू, और सल्फेट का एस ओ फोर एक से गुना करेंगे कोई मतलब नहीं, यानी कि N two S O four को सोडियम सल्फेट कहते हैं। सोडियम सल्फेट का यह रासायनिक सूत्र हुआ, फार्मूला हुआ। आगे बात करते हैं मित्र, आगे हम बात करेंगे तो सोडियम सल्फाइड। तो सोडियम को हम लोग लिखते हैं एन ए से, इसकी संयोजकता एक होता है, और सल्फाइड इधर देख दिए होंगे कहीं, देखिए यहाँ पर सल्फाइड, एकरो संयोजकता कितना होता है, दुइये होता है। तो एस ओ थ्री को हम लोग बोलते हैं सल्फाइड, और एकर संयोजकता दो, कोनिया गुना, तो हो जाएगा आपका एन ए, एन ए यानी कि सोडियम गुना दो, तो एन ए टू, और यहाँ हो जाएगा एस ओ थ्री, यह हो गया आपका सोडियम सल्फाइड। कोई टेंशन नहीं। आगे बात करते हैं सिल्वर सल्फेट। सिल्वर मतलब एजी, एजी का संयोजकता एक होता है, ये हालांकि हम नहीं बताए लेकिन लिखा गया, कोई दिक्कत नहीं, आप फिलहाल जान लीजिए इसकी संयोजकता एक होता है, ठीक है। तो इसकी संयोजकता एक और सल्फेट का संयोजकता आपका हो जाता है सल्फेट का दो, तो सल्फेट का हो जाएगा S O four, sulphate S O four, इसकी संयोजकता दो, कोनिया गुना, यानी कि A G S O four, A G two, A G two, A G two, A G first नहीं, ए जी टू और एस ओ फोर, ठीक है। तो ये हो गया आपका सिल्वर सल्फेट। आगे की बात करते हैं फेरिक, फेरिक इक आया, इक मने, इक मने संयोजकता इसका तीन होगा, इक मने संयोजकता कितना होगा तीन, अस आता तो संयोजकता दो, तो फेरिक यानी कि इसका संकेत एफ ई, इक आया है तो इसका संयोजकता हुआ तीन, sulphate, sulphate S O four और यहाँ पर इसकी संयोजकता दो, कोनिया गुना नहीं कटेगा। इसमें अगर ये दोनों कटता है तो उसको हम लोग क्या कर देते हैं, कटा भी देते हैं, ठीक है। पिछले वीडियो में हम बताए हैं तो उसको आप देख लीजिएगा, ठीक है। तो इसको जरा हम ये करते हैं, तो एफ ई टू हो जाएगा और एस ओ फोर। देखिए ये थ्री से इस सब में पूरे में गुना होगा, तो पूरे में गुना करने के लिए हम कोष्ठ का यूज कर लेते हैं, कोष्ठ का यूज किए। अब यहाँ कुछ भी लिखेंगे तो इस सब में गुना हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा थ्री, यानी कि F E two S O four का हॉल थ्राइस, इसको हॉल पढ़ते हैं, हॉल इसको बोलते हैं थ्राइस, यानी कि हॉल थ्राइस, कोई दिक्कत नहीं, समझे आप। अब हाइड्रोजन सल्फेट का बात कर लेते हैं। हाइड्रोजन, हाइड्रोजन का एच, इसकी संयोजकता एक होगा, हम लोग निकालने के लिए सीखे हैं सल्फेट एस ओ फोर, यानी कि इसका हो जाएगा टू। अब कोनिया गुना हाइड्रोजन गुना दो, तो हो गया हाइ-, हाइड्रोजन गुना दो एच टू और S O four, hydrogen sulphate का यह फार्मूला हुआ। पूरा का हम रासायनिक फार्मूला का बात इधर कर लिए। अब बच गया, लाइनों कट गया है, ठीक है, तो अब बच गया क्या, hydrogen phosphate, high, sodium carbonate, sodium phosphate, इस पे बात करते हैं। तो ओकरा से पहले इसका कर लीजिए आप स्क्रीन शॉट कर लिए होंगे, ठीक है। इसको अब हम देते हैं मिटा। आगे हम बात कर लेते हैं तो अगला का है हाइड्रोजन फॉस्फेट। अरे हाइड्रोजनमा का एच होता है जी, एकर संयोजकता एक। अब फॉस्फेट, फॉस्फेट का फॉस्फेट, फॉस्फेट, फॉस्फेट किधर गया जी, है या A P O four phosphate, P O four phosphate, एकर संयोजकता तीन। आ करिए ना कोना कोनी गुना, कोना कोनी गुना, तो होगा हाइड्रोजन आ गुना तीन, H three phosphate P O four, एक से गुना कीजिएगा इतने रह जाएगा। आया होगा आपको समझ में। सोडियम कार्बोनेट का बात कर लेते हैं तो सोडियम का हम लोग जानते हैं संकेत होता है एन ए, कार्बोनेट का होता है C A, C, C O three, C O three carbonate. इसकी संयोजकता एक, इसकी संयोजकता कितना दो, कोनिया गुना सोडियम गुना टू तो एन टू और C O three sodium carbonate, कोनो टेंशन नहीं। आगे बात करेंगे सोडियम फॉस्फेट का, सोडियम फॉस्फेट तो सोडियम का हो जाएगा एन ए और फॉस्फेट का बात करेंगे तो पी ओ फोर, सोडियम का एक और फॉस्फेट का तीन, गुना कीजिए N A three P O four हो गया। चलिए ये सारा का सारा हम ध्वस्त किए और आगे बात करते हैं, इसको पहले लेते हैं मिटा, इसको मिटा देते हैं मित्र, ठीक है। मेरे नैना सावन भादो, फिर भी मेरा मन प्यासा, फिर भी मेरा मन प्यासा। मेरे नैना सावन भादो, फिर भी मेरा मन प्यासा, फिर भी मेरा मन प्यासा। चलिए और आगे बात कर लेते हैं, हम लोग का मन बिल्कुल प्यासा है सीखने के लिए। चलिए जैसे हम बात कर लेते हैं आपका सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। सोडियम, ये थोड़ा बोर्ड भींगा हुआ है इसीलिए ये चल नहीं रहा है, चल नहीं रहा है। सुख जा, सुख जा, सुख जा, सुख जा, सुख जा। हाइड्रो सोडियम कार्बोनेट, नहीं नहीं नहीं, सोडियम, सोडियम बाई कार्बोनेट। देखिए इस सोडियम, सोडियम का हम लोग जानते हैं एन ए होता है, इसकी संयोजकता एक, और बाइकार्बोनेट या हाइड्रोजन कार्बोनेट एक के बतबा होता है, आ एकर संयोजकता कितना होता है तो एकर हो जाएगा एच सी ओ थ्री, एक कोनिया गुना कीजिए हो जाएगा N A H C O three. इसी को हम लोग बोलते हैं सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, या इसी को बोलते हैं सोडियम बाई कार्बोनेट। यह हुआ आपका रासायनिक सूत्र। हम उम्मीद करते हैं कि आप यहाँ तक समझे होंगे। अब मिलेंगे अगले वीडियो में नए अंदाज के साथ, नए इसमें और अभी मंथन करेंगे, ठीक है। अभी हम बेसिक आपका तैयार करते हैं ताकि हम आपका ट्वेल्थ चालू कर सकें, ठीक है। तो आप लगे रहिए, भिड़े रहिए और इत्मीनान से देखते रहिए, वीडियो का नोट्स बनाते रहिए। यहाँ तक आप आए होंगे तो विश्वास करते हैं कि आपको अच्छा ज़रूर लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा होगा तो आप लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब और अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching.